नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको काली मिर्च के एक ऐसे खास उपाय के बारे में बता रहे हैं जिसे करने से तुरंत ही आपको चमत्कार देखने को मिलता है। काली मिर्च के वे खास उपाय जो आपके भाग्य को पलट सकता है। आजकल की इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हर कोई व्यक्ति चाहता है कि उसे सरलता से सफलता प्राप्त हो, लेकिन कई बार आप सफल नहीं हो पाते, बनते बनते कार्य बिगड़ जाते हैं। इसीलिए दोस्तों, आज हम आपके घर में ही मौजूद रसोई घर की बात करेंगे। इस रसोई घर में हर किसी के पास काली मिर्च तो अवश्य ही होती है। काली मिर्च न केवल आपके स्वास्थ्य को ठीक रखता है, बल्कि आपके खाने में आपके स्वाद को भी बढ़ाता है। और साथ ही ज्योतिष व तांत्रिक शास्त्र में काली मिर्च के कुछ ऐसे उपाय भी बताए हैं, जिन्हें करने से तंत्र मंत्र आदि के जितने भी टोने टोटके या क्रियाएँ आप पर हुई हैं, उससे भी आपको बचा लेता है। काली मिर्च के कुछ अचूक टोटके करने से आपको कर्जों से भी मुक्ति मिलती है। साथ ही धन की अगर कोई समस्या आपके घर में चल रही है, आपके जीवन में है, तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाती है। यानी कि दोस्तों, साधारण सी दिखने वाली काली मिर्च में आपके जीवन में तमाम प्रकार की आ रही मुश्किलों से बाहर निकलने और अपने जीवन को और भी सुख समृद्धिदायक बनाने के लिए अनेकों अनेक गुण छुपे हुए हैं। तो काली मिर्च आपको टोने टोटके से कैसे निजात दिलाएगा, इनका प्रयोग करके आप अपने जीवन में आ रही सभी मुश्किलों से कैसे बचेंगे, साथ ही आपके धन संबंधी सभी समस्याओं का अंत किस प्रकार से होगा, आज की इस वीडियो में आप यही सब जानने वाले हैं कि आपको किस प्रकार से इन काली मिर्च का उपाय करना है, किस प्रकार से आपको इनके प्रयोग करने से आपके जीवन की सभी समस्याएँ, सभी मुश्किलें खत्म हो जाएँगी। बस आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में एक बार जय बजरंग बली अवश्य लिख दें। और अगर आप धन की प्राप्ति करना चाहते हैं तो जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी एक बार अवश्य लिख दें। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे पहले सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक अवश्य करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में एक बार भगवान का नाम अवश्य लिखें, क्योंकि दोस्तों इस दुनिया में केवल प्रभु यानी कि भगवान ही है जो कि आपकी सभी मुश्किलों से आपको निजात दिला सकते हैं। इसलिए एक बार सच्चे हृदय से पूर्ण प्रेम के साथ, संपूर्ण प्रेम और श्रद्धा भाव को अपने अंदर सम्मोहित किए हुए एक बार कमेंट बॉक्स में लिख दें जय बजरंग बली और वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज हम बताने वाले हैं आपको खास टोटके जो कि आपको काली मिर्च से करने हैं, जिन्हें करने से आप अपने जीवन की सभी मुश्किलों से तो बाहर आ ही सकते हैं, साथ ही सभी प्रकार की परेशानियों को खत्म करके अपने जीवन को और भी सुखमय बना सकते हैं। क्या करें कि आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि का वास सदैव के लिए हो जाए। दोस्तों, बजरंग बली की कृपा से तो कोई भी अनभिज्ञ नहीं है। हर कोई जानता है कि राम भक्त हनुमान जी की कृपा जब भी किसी व्यक्ति पर बरसने लगती है तो उसका कोई भी दुख, दर्द, टोना, टोटका आदि कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता है। हर प्रकार की समस्याओं से निजात दिलाने के लिए बजरंग बली को याद किया जाता है। सिर्फ़ इसीलिए ही तो हम आपको हर बार कहते हैं कि कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिखें, क्योंकि बजरंग बली एक ऐसे देव है जो कि आपकी सभी सभी समस्याओं का अंत तुरंत ही कर देते हैं। बस ज़रूरत है इन्हें प्रसन्न करने की। आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत से लोग अपना कोई भी विशेष कार्य जब शुरू करते हैं तो गणेश भगवान की पूजा तो करते ही हैं, साथ ही बजरंग बली का जयकारा एक बार अवश्य लगाते हैं। लेकिन दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि जब भी आप कोई कार्य करें, तब जब भी आप हनुमान जी का नाम लें तो एक बार श्री राम जी का नाम भी अवश्य लें, क्योंकि भगवान श्री राम की कृपा आपके ऊपर बरसेगी, तभी तो बजरंग बली आपके पास आएँगे। क्योंकि दोस्तों, स्वयं हनुमान जी श्री राम भक्त हैं, बहुत बड़े भक्त हैं। इसीलिए जहाँ कहीं भी श्री राम का नाम लिया जाता है, वहाँ पर हनुमान जी अवश्य ही उपस्थित होते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में जो हम आपको उपाय बताएँगे, उसकी शुरुआत भी हम बजरंग बली के नाम से ही करते हैं। तो ज़ोर से बोलो, जय श्री राम, जय बजरंग बली। आप इसी वक्त कमेंट में भी लिख सकते हैं, जय श्री राम, जय बजरंग बली। दोस्तों, जो भी प्रयोग हम इस वक्त आपको बताने वाले हैं, जो भी उपाय हम आपको बताने वाले हैं, ये आप किसी भी खास वार को नहीं, बल्कि किसी भी दिन कर सकते हैं, जब भी आप अपने किसी भी खास कार्य के लिए घर से बाहर जाते हैं। खास कार्य कुछ भी हो सकता है दोस्तों, आप चाहते हैं कि वह कार्य बन ही जाए तो आपको क्या करना है? जब भी कभी आप किसी कार्य के लिए अपने घर से बाहर जाएँ, तो अपने मुख्य दरवाजे पर अंदर की ओर, यानी अपने घर के अंदर मुख्य दरवाजे पर ही पाँच काली मिर्च के दाने आपको रख देने हैं। और जब भी आप बाहर जाएँ, तब आप इन पाँच काली मिर्च के दानों पर पैर रख करके बाहर चले जाएँ। आप चाहें तो किसी और व्यक्ति को कह सकते हैं कि आप पाँच काली मिर्च के दाने वहाँ रख दीजिए, और जब आप बाहर जाएँ तो बाहर जाने के बाद उन पाँच काली मिर्च के दानों को उठाइए और उसके बाद आप इसे किसी भी मिट्टी में दबा दीजिए। ऐसा उपाय इसीलिए किया जाता है क्योंकि ये बजरंग बली से जुड़ा हुआ है। कहते हैं कि इस उपाय को करने से आपका जितना भी दुर्भाग्य होता है वह सभी उन पाँच काली मिर्च के दानों में ही रुक जाता है और इन्हें किसी पेड़ के नीचे दबाने से आपका दुर्भाग्य सदैव के लिए आपसे दूर हो जाता है और आपके सौभाग्य के साथ ही आपके जीवन में एक नया सवेरा होता है और हर प्रकार के कार्य जो अब तक आपके नहीं बन रहे थे वे बनने लगते हैं। और अगर कोई बाधाएँ हैं तो वह भी काली मिर्च दूर कर देती है। इस उपाय को करने में आपको केवल इतना ही ध्यान रखना है कि जब भी आप इस प्रकार का उपाय करके अपने घर से बाहर निकलें तो लौट कर मत आइएगा, यानी कि उसी वक्त लौट कर मत आइएगा, बस आप चले जाइए। फिर देखिए चमत्कार किस प्रकार से होता है। दोस्तों, नेगेटिव एनर्जी यानी नकारात्मक ऊर्जा हर किसी के पास आपको अवश्य ही देखने को मिलती है। कोई भी घर हो वह पूर्णतः प्रसन्न नहीं हो सकता है। कहीं पर पैसा नहीं है, पैसा है तो स्वास्थ्य ठीक नहीं है, स्वास्थ्य ठीक है तो पैसे नहीं है। ऐसा कोई घर नहीं हो सकता जहाँ पर कोई ना कोई परेशानी ना हो, हर कोई प्रसन्न ही हो।
दोस्तों, ऐसा केवल तभी होता है जब हम किसी न किसी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा को अपने घर ले आते हैं, चाहे वह हमारे गलत बोलचाल की वजह से हो, गलत समय पर कोई सामान खरीदने से हो या किसी अन्य प्रकार से आई हुई नकारात्मक ऊर्जा हो। लेकिन हर कोई चाहता है कि उसे घर में हर कोई व्यक्ति प्रसन्न रहे, खुश रहे, अपनी ज़िंदगी को सरलता से जिए। लेकिन इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? इसके लिए दोस्तों हम आपको एक बहुत ही साधारण सा प्रयोग बताएँगे। दोस्तों, प्रतिदिन सुबह व शाम को दीपक तो हर कोई अपनी पूजा के समय जलाता ही है। अगर आप नहीं जलाते हैं तो अभी शुरू कर लीजिए। दोस्तों, जब आप शाम के समय दीपक जलाएँगे तब आपको उस दीपक में बस पाँच काली मिर्च डाल देनी है और जब दीपक की लौ जलेगी तो उसकी लौ से हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाएँ जल करके आपके घर में से भस्म हो जाएँगी और धीरे धीरे आपके जीवन में और आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा की जगह सकारात्मक ऊर्जाएँ अपना घर कर लेंगी और आपके जीवन में खुशियों का उजाला होगा और साथ ही भाग्य भी उन्नति करने लगेगा। दोस्तों, इस प्रयोग के लिए आपको दीपक में सरसों का तेल डालना है या फिर चमेली का तेल भी डाल सकते हैं। देसी घी का प्रयोग ना करें। दोस्तों, इस एक प्रयोग से ना केवल आपका दुर्भाग्य दूर होता है, ना केवल आपकी नकारात्मक ऊर्जाएँ दूर होती हैं, बल्कि शनिदेव की कृपा भी मिलती है। और साथ ही अगर राहु और केतु की वजह से भी आपके जीवन में कोई परेशानी आ रही थी तो वह भी अपने आप ही समाप्त हो जाती है। दोस्तों, अगर आपके जीवन में परेशानी जब बहुत ज़्यादा हो, आपको कोई भी मार्ग ही नज़र नहीं आ रहा है, कैसे बाहर निकलें, किस प्रकार से समस्याओं का अंत होगा, तो ऐसी कंडीशन में, ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है? इसके लिए आप केवल एक काले रंग का छोटा सा कपड़ा लें, उसके अंदर पाँच काली मिर्च डालें और पाँच एक एक रुपए के सिक्के डालें। जी हाँ दोस्तों, याद रखें कि आपको पाँच रुपए का सिक्का या फिर कोई भी नोट नहीं डालना है, बस आपको पाँच एक एक रुपए के सिक्के डालने हैं। इसे गांठ बाँध करके एक पोटली नुमा बना लें और अपने उल्टे हाथ में उठाकर अपने सिर पर से तीन बार वार लें और किसी भी बड़ के पेड़ के नीचे या फिर पीपल के पेड़ के नीचे या फिर बहते हुए पानी में से डाल दीजिए। दोस्तों, आपको ये उपाय करते ही आपकी हर प्रकार की मुश्किलों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। ऐसा करने से आपके जीवन में शनिदेव की सभी पीड़ाएँ समाप्त होती हैं, राहु केतु भी आपके शांत हो जाते हैं और किसी प्रकार से भी ढैया या साढ़े साती चल रही हो या फिर राहु केतु की पीड़ा हो, वह आपको परेशान नहीं करती है और हर प्रकार के नकारात्मक ऊर्जाओं से भी आपको मुक्ति मिलती है। चाहे कि ये किसी का किया कराया हो, टोना टोटका आदि हो, कुछ भी हो, वह आपकी समस्याएँ तुरंत ही समाप्त हो जाती हैं और धन आगमन के नए नए मार्ग भी आपको देखने को मिलते हैं। हर प्रकार के धन आने के सभी मार्ग आपके खुल जाते हैं। फंसा हुआ, रुका हुआ धन भी मिलेगा और कर्ज से राहत भी मिलेगी। धन की मुश्किलें परेशान बिल्कुल भी नहीं करेंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपने देखा कि बहुत ही साधारण से प्रयोग है, लेकिन इसे करने से आपका भाग्य भी बदल सकता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।